दोस्तों, मैं Wasim Pathan. दोस्तों, हमारे देश में बहुत सारी अलग अलग योजनाएँ काम करती है, जिसमें से एक योजना है उज्ज्वल योजना। ऐसी बहुत सी योजनाएँ हमने अलग अलग योजनाओं पे पहले भी डिस्कस कर रखा है, लेकिन आज हम डिस्कस करने वाले हैं उज्ज्वल योजना पर। इस योजना में जो है ज़रूरतमंद परिवार को गैस कनेक्शन मिल सकता है और जो गैस का बाटला होता है, जो बॉटल होती है गैस की, उसके ऊपर सब्सिडी भी मिल सकती है गैस परचेस करने पर। तो खैर, हम इसके ऊपर पूरी के अच्छी सी डिस्कस करने वाले हैं इसी वीडियो में। इस गैस कनेक्शन को लेने के लिए क्या-क्या रिक्वायर्ड पेपर होंगे और इसमें क्या-क्या हमको मिल सकता है और हम इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं और इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कितने समय लग सकता है, हम टोटल इसके अंदर वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करेंगे। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सामने फुल्ली ट्रांसपेरेंसी रखूं, किसी भी तरह की मैं यहाँ पर कोई बात को छुपाना नहीं चाहूँगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आप लोगों के सामने जो स्कीम है वो पूरी तरह से एज it is वैसे रख पाऊँ जैसे गवर्नमेंट ने इसको पब्लिश किया था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वक्त हम लोग उज्ज्वल योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। दोस्तों, मैं आपको पहले बता दूं कि मैं एक सोशल एक्टिविस्ट भी हूं और मेरे पास में लोग अक्सर करके आते जाते रहते हैं किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए। तो ये वीडियो ख़ास तौर से इसलिए मैं बना रहा हूँ क्या हमारे पास में मेरे पास में अक्सर करके लोग आते हैं और ख़ास तौर से मुख्यमंत्री की जो लाड़की बहनें हैं ये अक्सर करके मेरे पास आती रहती है। तो इन लाड़की बहनों के लिए ख़ास तौर से वीडियो को लाया हूँ मैं, क्योंकि इन लाड़की बहनों के अकाउंट में पैसे आए हुए हैं और ये लाड़की बहनें इन पैसों को पूरी तरह से साइबर कैफ़े में बर्बाद कर रही है। इनके पास में ऑलरेडी गैस कनेक्शन है कई लोगों के पास, इसके बावजूद ये जहाँ पर भीड़ भड़क्का देखती है तो वहाँ जाके नंबर लगा के खड़ी हो जाती है ताकि कोई सा भी फॉर्म भरा जा रहा है मैं भी भर लूँ, पता नहीं किस चीज़ का फॉर्म भर रहे हैं, सब भर रहे हैं, मैं भी भर लूँगी, मैं भी जमा कर दूँगी। तो कम से कम ये क्लियर हो जाए क्या उस लाड़की बहन को इसका बेनिफिट मिलना है या नहीं मिलना है, ये उज्ज्वल योजना उसके लिए है भी क्या नहीं है कि बस साइबर कैफ़े वाले को 100-200 रुपया दे दे के पूरे पैसे बर्बाद कर रही है। इसीलिए इस वीडियो को लाया हूँ ताकि आसान भाषा में आप लोगों को समझा सकूँ और ख़ास तौर से इन लाड़की बहनों के समझ में आ जाए कि ये फॉर्म उसके लिए है भी या नहीं है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो ये योजना जो आई थी, हमको ये समझना होगा ये योजना कब आई थी। दोस्तों, ये योजना 1 मई 2016 को लाई गई थी बलिया नाम के गांव से। बलिया एक गांव है उत्तर प्रदेश का, वहाँ से इस योजना का अनाउंसमेंट किया गया था 1 मई 2016 को। इस योजना को लाने का जो मकसद था वो ये था कि आम तौर पे जो ऐसे लोग हैं जो लकड़ी, चूल्हा या घासलेट वगैरह के ज़रिए अपना चूल्हा जलाते हैं, जो गैस के उपले बनाकर अपना चूल्हा जलाते हैं या लकड़ी वगैरह जलाकर अपना खाना पकाते हैं, ऐसे लोगों को इस से आज़ादी देकर उनको गैस कनेक्शन दिया जाएगा और उनके जो चूल्हे वगैरह के बदले में उनको गैस वगैरह दिया जाए, ऐसा कुछ साधन किया जाए ताकि उनका जो है आसानी के साथ वो भी खाना वगैरह पका सके, लकड़ी वगैरह की ज़रूरत ना पड़े। इस तरह के गरीब ज़रूरतमंद परिवार लोगों के लिए इस योजना को लाया गया था और ये इस योजना का नाम रखा गया था प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना। और इस योजना का मकसद था कि ऐसे लोगों को गैस कनेक्शन फ्री दिया जाएगा और इनके गैस के बाटले पर तीन सौ रुपया सब्सिडी भी दी जाएंगी, इसलिए इस योजना को लाया गया था। तो दोस्तों इसके अंदर ये जो है थोड़ा सी हम समझेंगे तो यहाँ देख सकते हैं हम लोग, ये योजना पूरे भारत में हर किसी को नहीं मिलेंगी। लगभग इसका अनाउंसमेंट हुआ था 2020 में जब इसको क्लियर किया गया तो बताया गया क्या आठ करोड़ लोगों को ये योजना का लाभ मिलेगा, बाकी लोगों को नहीं मिलेगा। पूरे भारत देश के अंदर आठ करोड़ गैस कनेक्शन फ्री बांटेंगी सरकार और आठ करोड़ गैस कनेक्शन भी ये महिलाओं के नाम पर दिए जाएंगे, यानी कि इन लाड़की बहनों के नाम पर। तो आठ करोड़ गैस कनेक्शन बांटे जाएंगे मुफ्त में। थोड़ा सी हम आगे समझ लेते हैं, इसको सरकार ने और बढ़ा दिया, आठ करोड़ का जो दायरा था इसको थोड़ा बड़ा करके दस करोड़ कर दिया, क्योंकि बाकी की लाड़की बहनें थोड़ा सी नाराज़ होने का खतरा लग रहा था, तो दो करोड़ लाड़की बहनों को और, और ऐड किया गया। तो यहाँ पर जो है लगभग दस करोड़ महिलाओं को इसका लाभ मिलना तय है, ये मिलकर रहेगा। तो थोड़ा सी हम आगे चलते हैं और, और समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी इस फॉर्म को भरने के लिए और इस फ्री गैस कनेक्शन को लेने के लिए। तो जब हम यहाँ पर आते हैं तो देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे एलिजिबल क्राइटेरिया। दोस्तों यहाँ पर आप तीन गैस एजेंसी देख पा रहे होंगे, इसमें एक है इंडियन गैस, एक है भारत, एक है एचपी। इन तीनों में से जिस एजेंसी में आप चाहोगे आप फॉर्म भर सकते हो। डॉक्यूमेंट की जो ज़रूरत होगी, देखो यहाँ साफ है एलिजिबल क्राइटेरिया हम पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन लोग एलिजिबल होंगे, कौन इसमें फॉर्म भर सकेंगे जिनके फॉर्म काबिल कबूल हो सकते हैं, बाकी के फॉर्म रिजेक्ट किए जाएंगे। वो फॉर्म भर तो सभी सकते हैं, लेकिन काबिल कबूल फॉर्म किन लोगों के होंगे, एस सी, एस टी, प्रधानमंत्री आवास योजना के लोग, है ना, और इसके अलावा अंत्योदय। और एक देखो इसमें ये भी दिख रहा है मोस्ट बैकवर्ड क्लास, यानी कि बहुत पिछड़े हुए लोग। तो खैर मुझे यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है पांचवें नंबर पर अंत्योदय अन्न योजना, यानी कि अंत्योदय अन्न योजना, इसमें हम सब लोग आ जाते हैं, यानी कि तुम, मैं, मेरे पास में भी जो राशन कार्ड है उसमें दो रुपये तीन रुपये वाला राशन मिलता है, यानी कि मैं अंत्योदय अन्न योजना का लाभ ले रहा हूँ और मैं लाभार्थी हूँ। मैं इस योजना यानी कि गैस Free Gas Connection के फॉर्म भरने के लिए मैं एलिजिबल हूँ, मैं फॉर्म भर सकता हूँ। यानी कि ऐसे लोग जिनके पास दो रुपये तीन रुपये वाला राशन कार्ड जिसमें मिलता है राशन, ऐसा राशन कार्ड है, वो लोग बिंदास इस फॉर्म को भर सकते हैं। बस शर्त है क्या उनके घर में पहले से किसी के नाम पर गैस कनेक्शन ना हो और जो फॉर्म भरा जाएगा वो लेडीज़ के नाम से ही फॉर्म भरा जाना चाहिए। और आप लोगों को एक चीज़ और ऐड कर दूं, क्या यहाँ पर तो कहीं लिखा नहीं है, लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये फॉर्म वही लोग भरे जिनके अकाउंट में लाडकी बहन योजना का पैसा इनके अकाउंट में आया था। ऐसी ही औरतें इसमें फॉर्म भरे और उनके नाम पे कोई पहले से गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए, वो first time gas connection apply कर रही हो। और ऐसी महिलाएं फॉर्म ना भरे जिनके अकाउंट में लाडकी बहन के लिए जो पात्र नहीं थी, एलिजिबल नहीं थी, जिनके अकाउंट में लाडकी बहन का पैसा नहीं आया था, ऐसे लोग फॉर्म ही ना भरे, क्योंकि उनको इस योजना का लाभ मिलना तो मेरे ख्याल से मुश्किल है। मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर बात कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर जो है एज it is जो स्कीम है उसमें तो फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ आप लोगों ने, उन्हीं लोगों ने फॉर्म भरने हैं जो फर्स्ट टाइम गैस अप्लाई कर रहे हैं और उनके अकाउंट में लाडकी बहन योजना का पैसा आया भी था। ऐसे ही औरतें गैस का फॉर्म भरें। और अब थोड़ा सी आगे देख लेते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम लोग डॉक्यूमेंट वाले पेज पर आ चुके हैं। इसमें केवाईसी का फॉर्म लगेगा जो आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हो, और इसके अलावा आप लोग जो है गैस एजेंसी में जहां पर आपने अप्लाई किया हुआ है ऑनलाइन, एचपी भारत या इंडियन गैस, तो वहाँ पे भी आपको केवाईसी का फॉर्म मिल जाएगा। एक केवाईसी का फॉर्म की ज़रूरत होगी, एक राशन कार्ड की ज़रूरत होगी, लेकिन फिर बता दूं राशन कार्ड आपका वही होना चाहिए जो आपने दो रुपये तीन रुपये वाला राशन आपको मिलता हो, ऐसे ही राशन कार्ड अगर आपके पास है तो आपने अप्लाई करना है। और अगर आपके पास ऐसा राशन कार्ड नहीं है तो आप बगैर राशन कार्ड के भी अप्लाई कर सकते हो, कोई मैटर नहीं है ना। एक एनेक्सर वगैरह बनाना होता है और उसके अलावा आप उसमें एनेक्सर आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, बगैर राशन कार्ड के भी फॉर्म भरा जा सकता है। और दूसरी बात, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और एक बैंक पासबुक, बस इतने पेपर काफ़ी है, इससे ज़्यादा कोई पेपर की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोग इस योजना का बेनिफिट देख लेते हैं क्या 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 हमको इसमें लाभ मिल सकते हैं। तो इसके अंदर साफ-साफ देखिए स्क्रीन पर शो कर रहे हैं कि जो चौदह किलो का जो गैस का बाटला है उसकी कीमत बाईस सौ रुपया होती है, चूल्हा है और रेगुलेटर है, तो ये सारी चीज़ों की जो कीमत होती है लगभग ये अड़तीस सौ साढ़े अड़तीस सौ रुपये जा रहा है पूरा। तो ये जो है हम अगर अप्लाई करते हैं नॉर्मल तरीके से तो हमको आठ से दस हज़ार रुपये लगते हैं और हमको चौबीस से अड़तालीस घंटे में हमको ये गैस कनेक्शन गैस एजेंसी वाले दे देते हैं।
लेकिन हम योजना में फॉर्म भर रहे हैं तो हमको ये जो गैस कनेक्शन है काफ़ी समय लगेगा, तीन से चार महीने लग सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था शुरुआत में क्या इस योजना का लाभ आठ करोड़ लोगों को मिलने वाला है। इसके बाद में सरकार ने दायरे को थोड़ा बड़ा किया और आठ करोड़ से बढ़ाकर दस करोड़ कर दिया। तो जब दस करोड़ लोगों की एप्लीकेशन आएंगे, उनकी रिक्वेस्ट आएंगी, तो आपका नंबर आते आते चार छः महीना गुजर जाएगा। तो आपको उतना सब्र करना होगा और ये गैस कनेक्शन आपको फ्री मिलेगा, कोई पैसे वगैरह नहीं लगेंगे। चूल्हा बाटला वगैरह सब फ्री होगा, सिंगल बाटला मिलेगा, दो बाटले नहीं मिलेंगे, एक ही बाटला मिलेगा, ठीक है। लेकिन ग्राउंड पर देखा गया है क्या जो लगभग जो लोग गैस कनेक्शन के फॉर्म इससे पहले भरे, अब तक पचहत्तर लाख लोगों को इसमें गैस फ्री मिल चुकी है, कनेक्शन फ्री मिल चुका है। उन लोगों से जब मीडिया ने उसके ऊपर इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहिए तो पता ये चला क्या गैस एजेंसी वालों ने उनसे तीन हज़ार चार हज़ार रुपये लिए, तब उनको गैस कनेक्शन दिए, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ पैसा नहीं लगना है। लेकिन फिर भी वहाँ पर रिश्वत बोलो या जो बोलो, खैर पैसे वसूले गए थे गैस एजेंसी द्वारा। तो ऐसे लोगों की हम कंप्लेंट कर सकते हैं। तो आप लोग जो है फॉर्म भरोगे तो फॉर्म भरने के बाद में आप लोगों को ये सारे प्रोसेस से गुजरना होगा। तीन से चार महीना आपको इंतज़ार करना है। आपका गैस एजेंसी में जब आपका फॉर्म पास हो जाए तो आपको फ्री गैस कनेक्शन मिल जाएगा। अब बात आ जाती है क्या अगर गैस एजेंसी वाले दादागिरी करे, पैसे मांगे, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं आप पठान के चैनल पर आए और आपको उसके ऊपर हेल्प ना मिले। क्योंकि सबसे पहला काम हम लोग वही करते हैं कि जब किसी भी योजना को या फिर किसी भी चीज़ को हम आपके सामने लाते हैं तो उससे पहले उसका तोड़, क्योंकि हम लोगों को अंदाज़ा है, हमारी एक टीम है, हम लोग एक सोशल एक्टिविस्ट है, हमको इस बात का अंदाज़ा है कि कोई भी योजना इतनी आसानी से नहीं मिलती है, तो उसके ऊपर कंप्लेंट का प्रोसेस से भी गुजरना होता है। तो स्क्रीन पर आपके सामने हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए हैं। इसके अलावा ये तो एक जो आपके सामने शो कर रहा है ये एक नॉर्मल हेल्पलाइन नंबर है, आप लोग यहाँ पर कंप्लेंट कर सकते हो अगर से गैस एजेंसी आपसे पैसा मांग रही है तो। लेकिन आने वाले समय में जब हम यहाँ से देखेंगे, जैसे जैसा वक्त गुजरेगा, लोग फॉर्म भरेंगे, जैसे जैसे कंप्लेंट आएंगी, तो हम अपने हिसाब से कंप्लेंट फॉर्मेट डिज़ाइन करेंगे और अपने हिसाब से हम कंप्लेंट देने के लिए ऑफिसर भी और अथॉरिटीज़ भी हम अपने हिसाब से चूज़ करेंगे और इंशाल्लाह इसी चैनल पर आपको कंप्लेंट का भी कंप्लीट प्रोसेस बताया जाएगा, क्योंकि बगैर कंप्लेंट के ये सारी चीज़ें मुफ्त हासिल कर लेना आसान नहीं है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे किसी वीडियो में। Thank you दोस्तों, बाय।